हाई गाईज मेरा नाम है आजाद और आप लोगों का स्वागत है मेरे गेमिंग चैनल पर मतलब बोलते हैं रेस्टरॉन जाते हैं तो हम खाने से पहले स्टार्टर मंगाते हैं तो वो ऐसी तरीके से PUBG ने मतलब सीजन 11 से पहले स्टार्टर भेजा है एक दिन पहले और वो तबाही है सीरसली बोलता हूँ यह एकदम ऐसा मैप है न आप अपडेट करोगे न सीरसली आपको मज़ा आजाएगा खेलने में मैं अपडेट किया हूँ और आपको बताता हूँ किस तरीके का पूरा गेमप्ले है और पूरा गेमप्ले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ चलिए शुरू करते हैं तो गैस जैसे ही आज का गेम मैं open करता हूँ तो मुझे दिखता है यहाँ पे लिखा हुआ Royal Pass Season 11 Operation Tomorrow मतलब कल आ जाएगा Royal Pass Season 11 और मैं इसका न इतना क्या बोलते हैं ऐसा इंतजार कर रहा हूँ पता नहीं कैसा इंतजार कर रहा हूँ क्योंकि मुझे 11 सीजन खेलना है और तबाही के साथ खेलना है मैं उतना अच्छा से खेल नहीं पाता हूँ लेकिन मुझे खेलना है यदि आप लोग भी excited हो न तो मुझे comment section में जरूर बताना और जैसे ही आगे बढ़ते हैं में मिलता है New Arena Mode Domination मतलब Evo Ground का ये TDM का नया map आया है और बहुत तगड़ा map है seriously बोल रहो हूँ बहुत ज़ादा तगड़ा map है जिसने call of duty खेला है और call of duty का fan है ना उसके लिए बहुत तगड़ा map है मतलब उसी तरीके का same है कि आप सड़क पे लड़ सकते हो आप छिप सकते हो, attack कर सकते हो defend कर सकते हो, यह सारी चीजे हैं इसमें और आगे हमें पूरा gameplay आप लोगों को दिखाता हूँ और किस तरीके से क्या क्या चीजे हैं इस map में वो सारे चीज मैं आपको लोगों को बताऊंगा तो देखते रहो और प्लीज यदि वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज एक लाइक कर देना यार भाई को support करो यार आगे आएंगे न तो और भी अच्छे तरीके से तुम लोगों को बताऊंगा सारी चीजे और मुझे भी उतना कुछ नहीं पता है यदि आप लोगों को मुझसे ज़्यादा पता होगा न तो प्लीज कॉमेंट सेक्षन में आखे जरूर बता देना मैं आप लोगों से contact करूँगा उसके बाद आप लोगों से भी बात करूँगा और यदि आप 9 से 15 के बीच 15 जैन के बीच यदि आप update कर लेते हो तो आपको ये सारी चीजे मिलेगी अपडेट करीबन 100 MB का है 100 से प्लस MB का है कुछ 100 something कुछ है मुझे याद नहीं है प्रॉपर और आपको मिलता है 2000 BP 20 सिल्वर कोईन और एक ये हवा वाला धुआ तो चलिए अब चलते हैं गेम प्ले की तरब तो हम जाते हैं मैप में मैप में इवो ग्राउन पे क्लिक करते हैं इवो ग्राउन में क्लिक करने के बाद डॉमिनेशन पे क्लिक करते हैं और इस तरीके का स्टार्ट कर देते हैं मैच और इस तरीके का कुछ मिलता है हमें देखने को चार-चार ओप्शन रहते हैं चाट चाट टीम रहती है एक red team एक blue team तो आप blue team में हो गए हमेशा ही और यहाँ पर map देख लो इस तरीके का map है red house, black house, AC, B कुछ बना हुआ है आप देख सकते हो पूरा ही चीजे map है और इसमें भी आपको load out मिल जाएगा gun में आपको नहीं पता है load out क्या होता है gun change करने का होता है आपको एक ही gun मिलेगा नहीं तो आपको नहीं पता है कि किस तरीके से change करते हैं तो description पे एक link है आप वहाँ जाओ आपको पता चल जाएगा कि gun कैसे change करते हैं सब कुछ तो यहाँ पे 5 second का उसी तरीके से option मिलता है नया बेस activate हो जाता है 5 second में और game शुरू हो चुका है अब तो इस gameplay को पूरा देखना और आगे जो जो चीज नहीं नहीं चीजे आती जाएगे मैं बीच बीच में आप लोगों को बताते जाओंगा और मज़े लो यार इस gameplay का मज़े लो और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और रुकना पूरा वीडियो देखना ताकि आप लोगो को सारी चीजे समझ में आएगी एक एक चीजे बीच बीच में जितने भी चीजे आती होगी जैसे बॉक्स आता है कहां से अच्छे अच्छे गन मिलते हैं कहां से लेवल थरी का हलमेट मिलता है वो सारी चीजे में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ तो प्लीज गाइस पूरा वीडियो देखना तो इस मैप में पांस से दस सकेंड के अंदर अंदर वेपन ग्रेट ओपन हो जाता है जैसे इवो ग्राउन का मैच हम टीडियम खेलते हैं उसमें वेर हाउस के बीच में मिलता है मैं AWM या फिर कोई भी गन M249 और लेवल थरी का वेस्ट या हलमेट आपको कंटेनर के उपर मिलता था लेकिन यहाँ पर करेट के अंदर ही सब कुछ मिलता है एक जगह जैसे देख लो सामने एक करेट है वहाँ पर मैं जाके खोलूँगा मुझे मिला है अंदर M249 और लेवल थरी का वेस्ट लेवल थरी का हलमेट और भी बहुत कुछ मिलता है सारी चीजे जो भी angle-wangle मिलता है सारी चीजे लेकिन मैं यहाँ पर बचनी पाता हो वो चीजे अलग है मैं मर जाता हूँ क्योंकि मैं उतना अच्छा player नहीं हूँ अभी seriously मैं लेकिन खेलते खेलते practice के दौरान हो जाऊंगा और आप लोग भी प्रैक्टिस करोगे तो अच्छा खेल सकते हो और हमारे साथ जो भी खेलना चाहेगा ना कि गेम प्ले में वो आ सके है मैं रोज वीडियो डालूँगा इस तरीके का टीडियम हो सके मैं जो भी ओ क्लासिक मैच का वो डालते रहता हूं रोज य एक टीम दो राउन में होगा एक टीम A राउन और टीम B राउन में और यहाँ पे देखो यहाँ पे आपका 47 परसंट या 50 परसंट दिखा रहा है ब्लू टीम का और 27 परसंट दिखा रहा है रेट टीम का तो यहाँ पे किल का कोई मतलब नहीं है आप कितना किल करते हो करता हूं यहां पर परसंटेज बाइच चलते रहता है आगे पीछे दोनों तरफ से परसंटेज चलते रहता है एक तरफ देखो आभी 63% है ऊपर ठीक ऊपर में और 34% है रेड टीम का और यहां पर टाइमिंग चल रही है एक मिनट 20 सकेंड एक मिनट 18 सकेंड फिर घटे जारा 17-16 तो यह फिर खतम हो जाएगा फिर 4 मिनट के बाद दूसरा राउंड शुरू हो जाएगा तो आपको दोनों राउंड जीतना होता है यदि मुझे नहीं पता है कि दोनों राउंड जीतना होता है या एक राउंड जीतने पर आपको टाइ हो जाता है मैच वो मैंने नहीं बस चार मिनिट के अंदर आपको ज्यादा किल करने होते हैं दोनों राउंड में. अब आप आगे का गेमपले देखो, उसके बाद लास्ट में हम सारी चीजों के बारे में बात कर लेंगे. तो आप गेमपले देखो अभी, मजे लो. अबनीों के बाउंडें बाउंडेंडें चल्याद के बाव सुर्षा An sìअज के वरी को य़ोचिजों हैं यवो coroná जिएण अर्षा कर दोभर में झाल्श काँ भाक आयांग काँलिज ईचानगे आपया अवार काँलंग तक दोफरस्द निया प्रेस्टेद ले हैं री कर दो कि छिति करेंगा ते! टोईए, करेंगा! the blue team will capture the base in ten seconds and here's our team जीत गई है और यहाँ पर देखो विक्टरी के राइट साइड में जीरो लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में टू लिखा हुआ है मतलब ब्लू टीम ने दोनों राउंड जीता है और विक्टरी के राइट साइड में जो रेड टीम है वो जीरो राउंड जीती है तो और यहा ज्यादा आप गेम जीतोगे तो बस यार आज के लिए इतना ही और यदि वीडियो एक परसंट भी पसंद आया होगा तो लाइक कर देना शेर कर देना और कॉमेंट शक्षिपने आप अपनी राइज जरूर दे देना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने न मैं गेम प्ल